हेलो नमस्ते वलकम तु मैथ अदिक्षिन रो यो वीडियो मा में दिसकेशन गरने साँ Microsoft Excel संग रिलेटेद महत अपून मल्टिपल चोई सकेशन सरू यो वीडियो इस्पेशली राष्टर पाणिजे बैंक लिमिटेट को लेबल फोर को प्रिटेस्ट नेपल राष्टर बैंक लेबल फोर को प्रिटेस्टर अवरू competitive exams को लागी महत अपून सा तेसले सलाइन समय हरनो वला without wasting much time, let's get started alright, so आमी 40 सोटा मल्टिपल सु एस्ट कुशन सरू discussion गरना जादेसु एकदम रामसंग एरनो वला धेरने महत पून कुशन सरू यानि रमबले तबाई गोला इलियर आयकोसु so question number 1 मा सामी संग Microsoft Excel is a Microsoft Excel के हो so एसको right answer हों सो option number B यो एवटा spreadsheet program हो question number 2 मा in order to start Excel from the run command you have to type so question number 3 an Excel worksheet is made up of Excel को worksheet के द्वारा बने को होंच so एसको right answer हों सो rows and columns यो जो अथ पाई area देख देवनों सो यो पूरे area आई येसला आमी worksheet बनेरा बनने करशों यानि रहनना सक्नों सो यो थाड़ वाला जो लाएं सो येलामी column बन्चों रोज यो तेरस वाला सो एसला row बनें सो रोर रोलम बटा मिलेर बने काँँज़ एकसल को वक्षिट ऐथा Q4. What are the tabs that appear at the bottom of each workbook called? प्रतेक workbook को bottom अथवा फेद मा अप्यर हुने tabs लाइक की बनेंज़? इसको right answer हुनेज़ वक्षिट tabs पनेंज़ Q5. What does count A function do? Excel मा यवड़ा function हुनेज़ count A, इसले के काम गर सा? इसको right answer हुनेज़ option number D, इसले non-empty cells लाइक count गरने काम गर सा जस्ताई, महिए यान युरत पला यूज़ गराते है दिन्सव सपोज पोईलो वाला cell मा मले RAM बनेर यवड़ा नाम थाइप गरे दोसरो मा हरी बनेर यवड़ा नाम थाइप गरे तेस पजाड माले tap प्रेस गरे यवड़ा cell 40 रोडे, यान यवड़ा 23 बनेर थाइप गरे अबर, कुणि यवड़ा cell मा जाऊं, जस्ते मानों या अनिर आयों हामी एसमा मले is equal to बनेर लेहर count a बनने function अपलाई गरे count a यान ये रहन नो सथनूंज, tap प्रेस करे मले यदि मा यो cell range लाइ सेलेक्ट करे र एत्ती समा सेलेक्ट करर र enterprise गरशू बने, येसको answer 3 आउस किनो 3 आउस, किनो मने मले केवल यो cell range मा तीनोटा कोठा बरेको सु यवड़ामा राम स, और कोमा हरी स, और कोमा तबाईको 23 स, बाकी तीनोटा कोठा खाली सन so count a function ले भरेको कोठाला गन्च, खाली कोठाला गन्दन अब यानिर बरेको र खाली कोठा को संख्या बराबर भाको नाले तबाईला लागना सक्सा आईना कि 3 answer कसको, मा बताई राऊस, 3 answer तबाईको बरेको कोठा हरलाई ध्यानमा राहेर निकाल लिएको so enter आनि पसी तबाईलनोशकनों ज 3s को answer आईको स, राइट so बुजन बाईने count a function को काम कियो, count a function को काम होंच to count the non-empty cells आईतर question number 6, which of the following is not a term pertaining to spreadsheets तबलत येको चारड़ सब्द मद्दे कुण साई सब्द spreadsheets अंग सरोकार रागता है so option number C, browser बन्ने वाड, spreadsheets अंग related हुदा है cell, character, formula यो सब पई spreadsheets अंग सम्बंधितन साईता question number 7, another name for a pre-programmed formula in Excel is Excel को pre-programmed formula को और को नाम, alternative name के हो question number 8, which of the following identifies a cell in Excel Excel मा सेल लाइ के द्वारा identify या चीनिंज so right answer हुँँँए option number A, address द्वारा प्रतेक सेल को यावडा address हुँँए question number 9, which term is used to join the selected cells into one cell द्वी या द्वी बंदा बड़ी cell लाइ, एक आपसमा ज्वाइन गर्रों योटे cell बनाऊने प्रक्रिया लाइ के बनींसा so right answer हुँँए, merge, option number D, merge question number 10, formula in Excel always begins with A, N Excel मा हर एक formula को शुरुआत के द्वारा गरिंसा so right answer हुँँए, option number A, equal sign द्वारा गरिंसा हुँए, यो sign द्वारा आमी Excel को formula को शुरुआत करसा हुँए, question number 11, A अथवा N, dash is a series of two or more adjacent cells in a column or row or rectangular group of cells, द्वी या द्वी बंदा बड़ी adjacent cells हरु, जसला आमी rectangular group of cells को नी भनना सक्सा हुँए, this like kे बनींसा, so right answer हुँँए, option number C, range बनींसा हुँए, question number 12, what is the extension of saved file in MSXL, जब आमी MSXL को file saved गरसा हुँए, तेसको extension की बनींसा, file extension, so right answer हुँँए, option number A, .xls, आला की तबहे को जो latest version अरुसान, 2013 रती हुँँए, तेसको लाकी .xlsx बनींसा, xlsx बनींसा, तरबहे यानिर answer option मा ये इसा, so .xls, येसको राइट एंसर हुँए, question number 13, grid lines, अबहे यानिर चार्वन अप्शन सान, A मास, maybe turned off for display, but turned on for printing, अशको मीनिंग हुँँँँए, grid line लाए हामिê normally hide गरना सक्सें, तरब printing को पे ला फेरी तेसलाइ turn on गरना सक्सें, B मास, maybe turned on और off for printing, printing को लागी grid line लाह मी turn on कुणना सक्सें, या off पनी गरना सक्सें, C मास, maybe turned off for display and printing, इसको राइड असर उन्सा, option number D सपपई गर्ण सखिन्छा, जीए पनी काम तबाइग गर्न सखिन्छा, grid line लाइट अपै डिस्पले को बेलामा अन पनी राखना सखिन्छा, आपनी राखना सखिन्छा, printing को बेलामा पनी on-off गर्नी facility हम लाइड प्रवाइड गर्सा, Excel लेट, र्यूम्टे साथ के एला धुर्से चर्सार म्हां प्रता लगाने का मिर्सा, हाइदा फिंस र्ले डेट रेकोर्सा क्षिछ मुरू 15 , in Excel , you can activate a cell by Excel मा घामी याल कसरी अक्षरी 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 गर्न साख्सा। data entry को लागी, so option number A मा tap की प्रेस गर रहा, B मा clicking the cell, C मा arrow की प्रेस गर रहा, so of course 3 तरीका वड़ा cell अक्टिवेट गरना सगेंस, so option number D is right answer उन्सा, all of the above Question number 16, you can automatically adjust the size of text in a cell if it does not fit in width by कोईली काय की उन्सा हुँँदारी, कुणि येवड़ा cell मा तबाई typing गर देऊन्सा, तरत यो text तेस मा fit बहाएन अबनी, हामी कसरी तेक्स्ट को size लाए, automatically adjust गरना सक्सा हूँ, ताकि ये पूराई content येवड़ा cell मा fit होई, सो येसको right answer उन्सा, option number C, तबाई format cells मा गवयर, shrink to fit बनने check box मा ठीकल गावना सक्नुँँँच, इसलिए कसरी काम गरसो मा या निरत पाला देहाना सांसु, ये रमसंग ये रन्नुस, जस्त ये यो cell मा मा टाइप गरसु, computer science, अब ये रन्नुस्त ये computer science बनने जो मा येले typing गरे, ये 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 वटा cell मा फिट बोयना, है, ये cell बनना बाईर गई राशा, सपोज मा ये computer science लाई, ये cell मा फिट गरना चांचू, बिना ये cell को लंबाईर चावड़ाय बढईर, मा इसलिए फिट गरना चांचू, इसको font size घड़ायर, ते थिकर कसरी करना पुरसा, right click गरनुँँच, format sales मा जानुँच, alignment मा जानुँच, string to fit मा चेक लगावनुच, और कुरा बनना वनी, को सरी fit गरना सकींच, बने रो सोधी राधियो, so, shrink to fit बनने option को यूजगर रो, fit गरना सकींच, ऐधर, Q17, if you are working on Excel 2007 or any of the latest versions, there are dash rows and dash columns, यति तब ऐखल को 2007 या तो वनना माथी को वर्जन पर योगड़ रोन सकींच, को यूए रोर रो, को यूए को जानुच, तेसमा यूए यूए को रोक सितमा पनना खुछे को, of course, सो इसको राइट एंसर उनसा option number D 10,48,576 rows उनसान 16,384 columns उनसान यो पोहले वाला संख्या वनेको 2 power 30 हो और यो दोसर वाला संख्या वनेको 2 power 14 उनसा इता तबाई चेक पनी गरनना सकन उनसा लास्ट वाला कॉलम को एड्रेस साई XFD बने रहाँ जाईता लास्ट वाला कॉलम को एड्रेस सबसे पहला फर्स सेल मा आऊनु साईना तेस पसाड़े तबाई गांट्रोल संगा राइट एरो की प्रेस गरनु वाला तबाई सी दा लास्ट वाला कॉलम मा पुराइट इनसा यह यह निरा XFD बने सा यह जो कॉलम सा यहको नमबर उनसा 16,384 रो यह ती तबाईले कॉन्ट्रोल संगा डाउन एरो प्रेस गरनु वाला यह निरा नमबर 1048576 यह लास्ट वाला हो हो यह ती तबाईले कुनी सेल अड्रेस मा डालर को साइन इंसर गर दिनू भाईबने क्या होंचा यह जो राइट एंसर होंचा अप्शन नमबर A, An Absolute Sell Address is Created Question No.19, In Excel, The Fill Color Button on the Formatting Toolbar is used for what? Formatting Toolbar मा यह वडा Fill Color Button होंचा त्यो की को लागी प्रयब गरिंचा Background Insert गरना को लागी, Border Add गरना को लागी, To Add Color to a Cell Range, None of these So obviously Fill Color Button को कामन सा, To Add Color to a Cell Range, So Option No.C is the right answer Question No.20, Wish of the Falling Methods cannot be used to enter data in a cell यह वटा, Cell मा data entry को लागी कुन साइ method को प्रयोग गरना सकी ताहिन So इसको right answer होंचा Option No.C, Escape की दवायरा हामी data entry करना सक्दाना आमी arrow की दवायरा, Cell मा पुगेरा data entry करना सक्दाना सक्दाना Tap की दवायरा, Cell ला activate गरा data entry करना सक्दाना Formula Bar बड़ावनी data entry करना सक्दाना ताहरा, Escape की बड़ा data entry करना सक्दाना Question No.21, Is Excel file is called a workbook? Because प्रतेग Excel file लाए workbook बनेंसा, कीना बनेंसा? कीना बने, It contains many sheets including worksheets and chart sheets यह उड़ा workbook बने को multiple worksheets र चार्ट sheet को collection ते बरे इसलाई दिस्तो बनेंसा Option No.C is the right answer Question No.22, How do you display only current date in MS Excel? यह दितावाई current date, मतलब आजको date मात्रई display गराऊना साना से Excel मा अपनि विजी कुन साय function या command type गरन्नू परस यह सको right answer होंच option No.B today, is equal to today मैं याने र तबला देहाई दिन्सा, यह आमले Excel open कर्यों, कुन यह वड़ा sale मा जानूस यह दिरा is equal to गररा today बनने command टाइप गरन्नूस bracket लगावनोंच enterprise गरन्नूस आजको मीती यह दिस्प्ले गराऊना सा, केवल मीती मात्र डिस्प्ले गराऊना सा question No.23, Which button do you click to add up a series of numbers? यह दितवाईले number औरको यह वड़ा series लाए जोननूस बने विसी कुन जाए button मा click गरनूस auto sum बनने button मा click गरनूपर सा, so option No.A is the right answer मा यह देखाई दिन्सो, यह दकसरी कामडर से यह दिसले so सबोज यह Excel को worksheet बा, तीन चार और नमबर लेक्सो मा, 23 यह वड़ा number हू यह दिस्पले गराऊना चाहांस बने की गरनूपर सा, सीद तबाई यह auto sum यह देखी राखनूपर सा, यह समा click गरनूस यह सले selection गरदींसा, enterprise गरनी बित्ति है, answer 97, so auto sum बनने की use गरिंसा, sum निकालने को लागी question No.24, which of the following is not one of the Excel's what-if function question No.25, which of the following format you can decide to apply or not in auto format dialogue box auto format dialogue box वड़ा, तबाई कुँँचाई format हरू, apply गरन बनी सकनूँचा, र न गरन बनी सकनूँचा, तबाई को आपनो वीशो मतलब त्या निरा कुँँँँ-कुँँ format अरुको option तबाईला देखा पोरसा, बनना कोई सेको, हैता, so number format, border format, font format, येसको right-hands रूँँचा, all of the above, सपपई प्रका को format त्या निरा display हुँँचा, मैं यांदे है दिन्स वाइदा, जस्ते for example, हमले कुँँँ येवड़ा, sale लाइ selection गर्यों, for example, ये first वाला लाई, येसमा right-click गरनूँच, अन यानिरा format sales मा जानूँचा, ये नुस्ता, यानिरा के के सा, number format सागे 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 सागे, ये number format हो तबाई, आपनो किसिम को number यानिरा selection करना सागे सागे सागे, कुण type को number format तबाला जाई हो, font format मनी सा, border format मनी सा, सपपई तापको format सागे यानिरा क्यों सा, available हो जाईता, so all of the above, तेसको right answer होनुँचा कारण ये हो, आई Question number 26, when you insert an Excel file into a Word document, the data आर, ये इतावाईले, Excel को file ला, Word को document मा insert गर दिनो भाएवने, data जाई के होन्सा, Excel को worksheet को data जाई, Word document मा के होन्सा, so इसको right answer होन्सा, option number B, linked होन्सा Question number 27, which keyboard shortcut in Excel opens go to dialog box, कुन सा keyboard shortcut ले go to dialog box open गराऊंसा, Excel मा, so इसको right answer होन्सा, option number B, F5 Question number 28, the number in your worksheet looks like this, 1000, you want it to look like this, dollar 1,000, how can you accomplish this, ये इतावाई 1000 लाई, इस तो format मा display गराऊना चाहन होन्सा वने, कसरी गरना साखनोंसा, so इसको right answer होन्सा, option number C, currency style button मा click गरने, formatting tool बार मा, मा यान इरो गरर देखाऊंसा तावाई, जास्ताई, येवडा sell मा मैले, 1000 बने लेखे, ठीक्सा, तरमा एसलाई कसरी डिस्प्ले गराऊना चाहन्सा, एसको अगाडिये dollar को sign, one पच्छी कमा, so यानिर, यो जो तबाई dollar को sign देख़े होनुँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँ Question No.29, which of the following option is not located in Page Setup Dialog box? Page Setup Dialog box मा कुणच आइ Option इंक्लूट हो दाईな, पहला मत बाला देखां हो तबाई आफे गेस गरनूँँँँ अगरनूँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँ PACE BREAKS, PAGE ORIENTATIONS, MARGINS, HEADER AND FOOTERS, so let's see PAGE LAYAVATMA JAHANUS, रब यानि रहनो, सहने, यो PAGE SETUP, यो देखे राखने बाला सह, PAGE SETUP वाला AREA या SECTION, MARGIN वाला सह, ORIENTATION वाला सह, तेस एगर यो BREAKS वाला बनी सह, PAGE BREAKS, यासमा HEADER AND FOOTERS, का है निरा, चाहिना So Q हुँँजा, the right answer, option number D, HEADER OR FOOTERS, बनने option available हुँदान, 30, you want to track progress of stock market on a daily basis, तबाई stock market को progress ला track गरना चाहन हुँँजा, daily basis मा, तेस बाई कुण type को chart तबाई यूज गरना पड़ला, so daily basis मा येदी तबाई progress circular reference मने को की हो, circular reference, right, so येसको right-hand सुरों सो option number C, a formula that either directly or indirectly depends on itself, येदी कुनी formula, directly या indirectly आफे माते depend गर सावने, त्यों की हो circular reference, गुमि फिरी आफे मावने 32, without using the mouse or arrow keys, what is the fastest way of getting to sell A1 in a spreadsheet, बीना mouse या arrow key को प्रयोग गर्र, येरी तबाई first sale मा, A1 को मतला first sale मा पुगन साहन होंचा बने, तेसको लागी shortcut के होंचा, so येसको right answer होंचा, option number A, control home थीसे रहामी A1 sale मा पुगन सक्सां, question number 33, which of the following methods cannot be used to edit the contents of a sale, येवडा sale को content लाई edit गर्ना को लागी कुण साह method को प्रयोग गर्ना सक्कीताया, pressing the alt key, clicking the formula bar, pressing the f2 key, double clicking the sale, so formula bar वड़ा edit गर्ना सक्कींस, f2 key प्रेज़गर edit गर्ना सक्कींस, double click गर्ना सक्कींस, तर alt key प्रेज़गर content लाई edit गर्ना सक्कीताया, so option number A is the right answer, question number 34, getting data from a sale located in a different sheet is called, excel को worksheet को यवडा sale मा रहेको data लाई, येदी तबाई और को worksheet मा obtain गर्ना चान होंज़ बने, this like की बनीनज़, so येसला बनीनज़, referencing option number B is the right answer, question number 35, concatenation of text can be done using excel मा तबाई text को concatenation कसरी गर्ना सक्कींस, concatenation को मतला बुंस, दू येवडा string लाई, या text लाई, जोडेर येवटे बनाऊनी, so येसको लागे हामी, m% sign को यूज़ गर्ना सक्सों, option number D is the right answer, कसरी काम करसे इसली, मतला बुंस, या निरो practically येरनुस, जस्ते मानों येवडा सेल मा, आमली is equal to sign देर, येवटा text लेखियो आमले, RAM, रत्येस पसाड़ी तबाईली 20 मा येवडा sign यूज़ गर्नुब, रत्येस पसाड़ी ह, A, R, I, inverted, कमा मले लेखियो आमली, किना मने text हो, येसरी लेखिर, enter येदी प्रेज़ गर्नुँँँज़ बने यो येवडे सब्दा बने आलसा, RAM, Hari, येवडे सब्दा बने आलियो, सो, M percent या and cosine यूज़ ओँज़ इस ट्रिंग कंकाटिनेशन को लागी, ठीक्सा, Question number 36, Which of the following is an absolute cell reference, तौलब येवडे को चारड़ मद्य कुण साइले absolute cell reference भूज़ आऊँज़, सो, Option number A, जाने रत पाईको dollar cosine प्रयोग गरिंज़, dollar A, dollar 1, रो को अगाड़ी पनी dollar को साइन, रो column को अगाड़ी पनी dollar को साइन, येसरी दुछवडी प्रयोग गरिंण पर सामले, Question number 37, Which function is used to calculate monthly mortgage payment, Excel वोड़ ये रिता भाईले monthly mortgage payment निकालनू पर नेच साह, बने विसी कुण साय function को प्रयोग गरिंण पर नेचा, So option number A, PMT, यो annuity संग related function हो, ठीक सा? Question number 38, Which shortcut key is used to hide entire column in Excel, मानो Excel को worksheet को कुणी ये उटा column लाई, तबाई hide गरना साहन होंच, look out ना साहन होंच, मने कुण चाई shortcut key प्रेज गरनू पर सा? So right answer होंच, Option number B, CTRL संग 0 प्रेज गरनू पर सा? यसले तबाईको column लाई hide गर देंच, Question number 39, The shortcut key for filter in MS Excel is, MS Excel मा filter अरो लगाउन को लागी, कुण shortcut key को प्रेज गरना साहन होंच, So right answer होंच, Option number B, CTRL SHIFT L, जब अतबाई यो shortcut key प्रेज गरनूँच, यस तो टाइप को निशान बनी आलस, सेल मा गाई रहा, आई तब, filter लागी आलसा बनना होजेगा, Last question, Question number 40, Red triangle at the top right corner of the cell indicates, कुणे योटा सेल को, त्रिबूस को निशान साहन होंच, So right answer होंच, Option number B, there is a comment associated with the cell, यस लेको स्री काम गरनूँच, मैं देहांच, तबाई प्रैक्टिकल येरनूँच, जस्त यो वाला cell होंच, मैं कुणे comment इंसर्ट गरनूँच, मैं येसमा right click गर्षो, इंसर्ट comment मा, तबाई को येर के लेखना सकनोंच, जस्ताई, $1,000 मा तबाई लेख दिनुवा, my salary बने रख दिनुवा रहे, So, येरनुस्त, यान येर तबाई को यो, रातो टिक को निशान आया के आयाना, येसले की बुझामस, comment, comment बुझामस, येतर, ओके, यो वीडियो मा येतिनी, होपेसमा इंक्लूड गरियोको questions रू तबाला रामा लायाको वला, येर यो वीडियो informative लायाको सबने, आपनो साथी औरसंगा पक्योबनी शेर गरन्नूस, रमेरो YouTube चैनल Math Addiction लाए subscribe गरन्ना नबिर सिनु वला, मग येस्ते उस्फुल वीडियो लेर तबाएको लागी तबाएको लागी ताम आओ देगरन्ने सु, अईलेको लागी बिदाऊंसु, थैक्यो वाच्छिंग वाच्छिंग वीडियो, See you soon in the next video.